कुछ और जिले, कुछ और सीटें, आइए जरा उसका पिटारा खोलते हैं, सीधे आपको लेकर चलते हैं डेटा सेंटर अखिलेश के पास। अखिलेश,
जी बिल्कुल रोमाना, देखिए अब तक हमने कई सीटों का हाल दिखा दिया कि पत्रकारों का जो अपना अनुभव है उसके आधार पर ये एग्जिट पोल क्या इशारा करता है। अब अगला जो जिला है वो झज्जर, चार विधानसभा की यहां पर सीटें आती हैं, बहादुरगढ़ है, बदली है, झज्जर जो कि एस सी सीट है वो, और बेरी। यहां पर आप देखिए एक सीट पर तो कांटे की टक्कर है, लेकिन Congress बाकी तीन की तीन विधानसभा की सीटें यहां पर जीतती नजर आ रही है पत्रकारों के इस एग्जिट पोल के मुताबिक, उनके अनुमान के मुताबिक। ये तो हमने झज्जर की बात की, उसके बाद चरखी दादरी की बात कर लें तो दो विधानसभा की सीटें यहां पर आती हैं, एक तो है वहां पर बाहडा और दूसरी है दादरी। यहां पर देखिए क्या हो रहा है, Congress के खाते में एक सीट जाती हुई दिख रही है, जबकि एक पर कांटे की टक्कर दिख रही है, बिल्कुल आर पार का मुकाबला है। ये जो पत्रकारों का अनुमान है उसके आधार पर। अब भिवानी में जो चार विधानसभा की सीटें हैं, चाहे वो लोहारू हो, भिवानी, तोशाम, भवानी खेड़ा, यहां पर BJP दो सीटें जीत रही है, Congress एक जीतती हुई नजर आ रही है और एक पर कांटे की टक्कर नजर आ रही है। तो ये जो पत्रकारों का एग्जिट पोल है भिवानी को लेकर ये इशारा करता है। तो ये तीन जिलों का हाल हमने आपको बताया और वहां पर इस अनुमान के मुताबिक क्या दिख रहा है, क्या तस्वीर है, वो दर्शकों के सामने है। रोमाना।
तो ये तीन जिले और तीन जिलों की दस सीटें अब आप और जोड़ लीजिए, इकतीस अभी तक हम आपको दिखा चुके थे विधानसभा सीटों का हाल, दस और जोड़कर मामला इकतालीस पर पहुंच जाता है और इकतालीस में Congress क्लियर कट बीस सीटें Congress के खाते में जाती हुई नजर आ रही है, BJP सात पर पिछड़ती हुई Congress से, लेकिन टक्कर यहां पर अब बढ़कर बारह सीटों पर पहुंच गई है। मतलब बारह सीटें ऐसी हैं जो किसी भी तरफ जा सकती हैं और उससे क्या खेल बदलेगा, यही इस समय सबसे बड़ा सवाल जिसको लेकर हम चर्चा कर रहे हैं। जल्दी से आपको लेकर चलते हैं, खास मेहमान हमारे साथ बने हुए हैं, हर्षवर्धन त्रिपाठी जी का रुख करते हैं। सर, सबसे ज्यादा दिलचस्प यहां पर ये टक्कर वाला आंकड़ा है, जिस तरीके से Congress का आंकड़ा बढ़ रहा है वैसे वैसे सीटें जिनमें टक्कर हो सकती है उनका नंबर भी बढ़ता जा रहा है, BJP के लिए फायदेमंद हो सकता है?
नहीं, BJP के लिए ये एक जिसको कहते हैं ना कि उसके लिए उम्मीद की किरण है कि चलो परसेप्शन में हम पिछड़ गए, इलेक्शन रैली में पिछड़ गए, लोग हर कोई एग्जिट पोल में पिछड़ गए, लेकिन ये एक उम्मीद की किरण है क्योंकि बारह अगर टक्कर में है तो वो उसको दिखाता है कि हम लगभग बराबर होंगे। जो हरियाणा की जो स्थिति है बड़ी साफ साफ बटी हुई स्थिति है, जाट डोमिनेटेड पॉलिटिक्स और उसके अलावा अदर्स की पॉलिटिक्स, तो बड़ा साफ साफ चालीस चालीस अस्सी जाता है, दस सीटें हैं जो दूसरे लोग डिसाइड करते हैं।
आ, आप जो बात कह रहे हैं ना, मुझे लगता है जरा जल्दी से एक रिएक्शन बलवंत तक्षक जी का लेते हैं।
भारत
बलवंत जी, मतलब मामला एंटी इनकम्बेंसी, मामला जाटों की नाराजगी, किसानों की नाराजगी, पहलवानों की नाराजगी, जवानों की नाराजगी, और तब भी स्थिति यह है कि पत्रकार जो जमीन से जुड़े हुए हैं वो बता रहे हैं कितनी जोरदार टक्कर इस हालात में भी BJP Congress को देती हुई नजर आ रही है। ये तस्वीर बदल सकती है सर?
निश्चित तौर पे रोमाना जी, जो रोहतक है, झज्जर है, सोनीपत है, जींद है, भिवानी है, सिरसा है, ये जो ज़िले, हिसार है, ये ज़िले जो है वो जाट बहुल इलाके हैं और यहाँ Congress का एज है। आखिरी समय में जो मतदाता थोड़ा भ्रमित रहता है कि किसकी सरकार बनेगी, हवा Congress की है, और जो आखिर में दो परसेंट चार परसेंट मतदाता डिसाइड नहीं कर पाता वो हमेशा जिस पार्टी की सरकार बनने की संभावना होती है उस तरफ जाता है। तो भारतीय जनता पार्टी को आपने देखा कि लोकसभा चुनाव में दस में से पाँच सीटें खो दी हैं, पिछले चुनाव में सैंतालीस से चालीस पर आ गई थी। तो भारतीय जनता पार्टी के आगे बढ़ने की संभावनाएं नहीं है। मैं ये मानता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी सिर्फ जी टी रोड पर और दक्षिण हरियाणा में है, जाट बहुल इलाकों में भारतीय जनता पार्टी का इस बार बहुत कोई मजबूत जनाधार नहीं है और पार्टी के जीतने की संभावनाएं हम टक्कर इसलिए दिखाते हैं कि गलत ना निकले हमारा धारणा, लेकिन लेकिन आसपास की सीटों पर जब उम्मीदवार जीत रहा होता है और जिस पार्टी की सरकार बननी होती है उसी तरफ जाते मतदाता।
जी मैं जवाब लेती हूँ। ठीक है, ठीक है सर, ठीक ठीक है। तो सैयद जफर इस्लाम साहब, ये जाटों की नाराजगी हरियाणा में, जिसकी वजह से बताया जाता है कि BJP दो हज़ार उन्नीस लोकसभा दस सीटों से घटकर दो हज़ार चौबीस लोकसभा में पांच सीटों पर सिमट गई, विधानसभा में और भारी पड़ने वाली है BJP को।
जी।
देखिए रोमाना जी, आप अगर एग्जिट पोल का देखें, आंकड़ा ही ले लीजिए, तो हर एग्जिट पोल ने दिखाया कि हमारा जो वोट बैंक है वो बिल्कुल नहीं खत, उसमें कमी आई है। तो vote bank as it is intact रहा है, ये साफ दिखा रहे हैं, बल्कि बढ़ोतरी दिखाई है, कई एग्जिट पोल ने दिखाया है। तो ये कई चीज़ें मुझे लगता है कि वो इस वक्त इसका जो टक्कर वाली सीटें हैं वो ठीक कह रहे थे हर्षवर्धन जी, वो हमारे खाते की ही आप दिखा रहे हैं, इसलिए कि जैसे आप दादरी के ले लिए या फिर आप भादरा के ले लीजिए, वह जे जे पी या इंडिपेंडेंट जीते थे, इस बार पूरे तौर से वो सीटें जो है भाजपा की तरफ आ रही है। और भी कई ऐसी सीटें, चाहे भिवानी में हम रिटेन कर रहे हैं, तोशम में जो है वो हम इस बार I N C था उसको हम वापस इस बार रिटेन लेंगे, इस बार हमें हमारी झोली में आ रही है। तो ऐसी कई सीटें हैं जिसका जिक्र मैं कर सकता हूँ जो आप टक्कर में दिखा रहे हैं, लेकिन हमारे लिए वो टक्कर नहीं है, हमारे फीडबैक में बिल्कुल क्लियर कट है। हमारे हिसाब से जो आप बीस दिखा रहे हैं, वहाँ पर अब तक की सीटें जो आपने दिखाई इकतालीस, उसमें से बाईस सीटें जो है भारतीय जनता पार्टी की झोली में जाएगी। बाकी सीटें जो है उसमें अभी अभी के आंकड़े के हिसाब से बाईस तेईस सीटें हमारे आंकड़े में दिखा रही है, बाकी सीटें और भी जो आप I N C और अदर्स के बीच में आती है।
सर, अब आप जो अब आप जो बात कह रहे हैं वो दूर के ढोल सुहाने माने जाएंगे या नहीं, इसके लिए तो कल तक का इंतजार करना पड़ेगा।
तो हमें किसी बात का डर नहीं है, महासरकार
लेकिन आदेश रावल का जरा रुख कर लेते हैं। आदेश, अगर इस लॉजिक से चला जाए जो यहाँ पर जफर भाई रख रहे हैं, फिर तो मतलब ये बारह टक्कर वो सारी की सारी मान रहे हैं कि BJP के खाते की सीटें हैं, बारह और सात को जोड़ दीजिए मामला उन्नीस पर आ जाता है, फिर तो कोई फर्क ही नहीं बचा BJP और Congress, मतलब मामली लड़ाई जो है चुनाव में हरियाणा में बिल्कुल बराबरी की BJP मान रही है।
बिल्कुल काम करेगा। और
ऐसा है क्या जमीन पर उन्नीस बीस वाली फाइट है क्या इकतालीस सीटों में?
नहीं नहीं, देखिए जफर भाई जो कर रहे हैं सब पॉलिटिशियन वही करते हैं और वो अपना फ़र्ज़ निभा रहे हैं, अपनी ड्यूटी कर रहे हैं कि भैया जब तक रिजल्ट नहीं आ जाता उनको अपनी पार्टी डिफेंड करनी है, तो उस बात का बुरा नहीं मानना चाहिए। और ऐसे ही नायब सिंह सैनी कर रहे हैं, ऐसे ही कांग्रेसी नेता करते हैं, सारे पॉलिटिशियंस एक ही तरीके से अपनी पार्टी को डिफेंड करते हैं जब तक रिजल्ट नहीं आ जाता। एग्जिट पोल कभी किसी के फेवर में होता है, कभी किसी के खिलाफ जाता है। लेकिन जैसा आपने कहा लड़ाई उन्नीस बीस की नहीं है, लड़ाई मुझे लगता है आ, कम से कम पंद्रह बीस की है। इतना डिफरेंस इतना डिफरेंस रहने वाला है। वो इसका कारण दूसरा भी है कि आप देखिए पचहत्तर पार का नारा दिया था BJP ने दो दो हज़ार उन्नीस में, चालीस सीट आई थी। आपको आपको आपकी सरकार बनी अलायंस की दुष्यंत चौटाला के साथ में। तो पहले भी जब दो हज़ार चौदह में सरकार बनी BJP की, जैसा कि हर्षवर्धन जी बोल रहे थे कि चार सीट दो हज़ार नौ में थी, तब भी कोई ऐसी सीट नहीं आई थी कि सत्तर सीट आ गई तो आपका आपकी सरकार बन गई थी। हाँ, मेजोरिटी थी आपकी, पचास बावन सीट के आसपास आपकी सीटें आई थी। तो मुझे ऐसा लगता है डिफरेंस काफ़ी रहेगा और BJP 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 माफ़ कीजिएगा सैंतालीस थी, BJP जो है, जो डिफरेंस आपने कहा कि लड़ाई उन्नीस बीस की नहीं, बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगता।
सैतालीस आई थी जी।
ज़मीन पे देखने के बाद लगभग जो जो अभी अभी तक का जो एग्जिट पोल हमारा आया है, जो जर्नलिस्टों का एग्जिट पोल है, लगभग चीज़ें इसी के आसपास रहेंगी, क्योंकि एंटी इनकम्बेंसी के साथ साथ मल्टीपल इश्यूज ऐसे हुए BJP के साथ में जिसमें फैमिली I D है, प्रॉपर्टी I D है, अग्निवीर का इशू है।
जी।
आप देख लीजिए, एक बात कर रहे थे कि भैया सिर्फ जाट लैंड में Congress मजबूत है। अगर आप लोकसभा चुनाव का डाटा देखेंगे तो आप देखिए अंबाला और सिरसा दोनों रिजर्व सीट हैं, दोनों Congress पार्टी ने जीती हैं। तो ये ये नहीं कह सकते कि सिर्फ जाट लैंड में मजबूत है। जाट लैंड में तो मजबूत थी, रहती थी, लेकिन मुझे ऐसा लगता है जब आप जब आप डाटा देंगे सोनीपत का, वहाँ BJP, जबकि वो जाट लैंड है, जबकि BJP वहाँ कई सीटों पे अच्छी फाइट दे रही है। तो ये ऐसा कहना कि सिर्फ जाट जाटों के एरिया में Congress पार्टी मजबूत है, ये ठीक नहीं है। जब जब डाटा सामने आएगा तो आपको डिफरेंट रिजल्ट मिलेंगे इसके।
सो, सोनीपत का आप जिक्र कर रहे हैं यहाँ पर, देखिए Sonipat छह विधानसभा सीटें आती हैं पूरे जिले में, और अगर दो हज़ार उन्नीस की बात की जाए तो इन छह में से Congress ने चार जीती थी, दो सीटें जो है वो BJP के खाते में गई थी।
जैसा मैंने बताया कि Ambala reserve seat, Sirsa reserve seat, Sonipat Sonipat
अच्छा, अभी तो हर्षवर्धन जी वो जो बिल्कुल खांटी जिसको कहते हैं ना जाटलैंड, वो हिसार, सिरसा, ये सोनीपत, जींद, इसके आंकड़े तो अभी हमने दिखाए भी नहीं है। कमोबेश अभी तक जो इलाके आए हैं वो जी टी रोड बेल्ट वाले या फिर वो नॉर्थ हरियाणा वाले, आप वो यमुनानगर जगाधरी वाला इलाके की आप बात कर सकते हैं, और वहीं पर इस तरीके से BJP जो पिछड़ती हुई नजर आ रही है, तो मतलब आगे BJP की मुश्किल और बढ़ती हुई, या फिर वो दक्षिण हरियाणा, वो अहिरवाल वाला जो इलाका है वहां से अभी उम्मीद बाकी है।
देखिए, BJP के लिए सबसे बड़ी उम्मीद तो ये फरीदाबाद गुरुग्राम, एक तरह से कहें कि मूल रूप से अहिरवाल साउथ जो गुरुग्राम साउथ हरियाणा जो कहा जाता है।
साउथ हरियाणा अहिरवाल वाला, हाँ।
लेकिन देखिए बड़ा रोचक चुनाव है ये, ये ठीक बात है। और मैं तो बार बार ये बात कह रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी उन्नीस और चौबीस में भी सैंतालीस और चालीस पर थी भाई।
कभी भी वो इतनी बड़ी पार्टी नहीं थी। आप चार से उसका सफर देखिए, लेकिन अगर वो यहां स्टैंड कर रही है, जो स्थिति थी जिसमें पूरे देश में दलित पूरी तरह से Congress पार्टी के साथ गया, उसमें अगर दस में से पांच सीटें वो रिटेन करती है लोकसभा में, तो इसका मतलब ये है कि उसका ग्राउंड मजबूत है, उसका कैडर मजबूत है, जो गैर जाट कंसोलिडेशन है मजबूत। और जैसे जो भिवानी की सीट है, भारतीय जनता पार्टी बड़ा शानदार जीती, हराया किसको था?
लेकिन लेकिन क्या सिर्फ उसको, क्योंकि आप चौबीस से कंपेयर कर रहे हैं तो वो चुनाव तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का चुनाव होता है ना, जब आप उसको सिर्फ और सिर्फ कैडर और संगठन से लाकर जोड़ देते हैं तो कहीं ऐसा तो नहीं आप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जो लोकप्रियता है उसको कम करके आंक रहे हैं?
नहीं, मैं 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 उसे
क्योंकि उससे पहले भी हमने देखा था दो हज़ार उन्नीस में भी भले ही दस की दस लोकसभा सीटें जीती थी और वोट शेयर जो है वो करीब अट्ठावन फीसदी, लेकिन उसके बाद दो हज़ार उन्नीस विधानसभा चुनाव में क्या हुआ था, वो चालीस सीटों के आसपास सिमट गए थे और वोट शेयर वो अट्ठावन से घटकर शायद छत्तीस पर आ गया था।
नहीं मैं मैं।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP News आपको रखे आगे।